हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका अकबर तो दोस्तों वैसे तो आपने बहुत सारी हौरर कहानिया सुनी होगी लेकिन आज की जो कहानी है ना यह कहानी आपको सच में डर का एहसास करा देगी तो इस वीडियो को सूरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और हाँ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को आप एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह कहानी एक कार ड्राइवर की है जिसने एक रात ऐसी घटन को छोड़ कर घर लोट रहा था रास्ता जंगल के बीच से होकर गुजरता था उस रात घना कोहरा चाया हुआ था और चारों तरफ सन्नाटा था जैसे ही रग्हु ने अपनी कार एक सुनसान मोर पर घुमाई उसे सडक किनारे एक महिला खड़ी दिखी घबराहट हुई लेकिन उसने सोचा कि इतनी रात को किसी को अकेले छोड़ना ठीक नहीं होगा अजीब सवारी महिला चुपचाप कार में बैठ गई और उसने कोई बातचीत नहीं की उसने बस एक गाव का नाम लिया और खिडकी के बाहर देखने लगी रास्ते भर रगुने कई बार उससे बात करने की कोशिश की लेकिन वह चुप ही रही जैसे ही कार जंगल के बीच पहुँची रगुने महसूस किया कि कार का तापमान अचानक थंडा हो गया है उसने रियर्व्यू मिरर में देखा तो पाया कि महिला का चहरा दिखाई नहीं दे रहा था जबकि उसकी परचाई पीछे की सीट पर थी खौफनाक मोड रगु का दिल तेजी से धड़कने लगा उसने हिम्मत जुटा कर महिला से पूछा आप कौन है और कहा जाना चाहती है महिला ने धीरे से उसकी तरफ देखा उसका चहरा बुरी तरह जला हुआ था और आखें खून से लाल महिला ने कहा जहां मैं जा रही हूँ वहां तुम्हें भी आना होगा रगु ने डर के मारे कार रोकी और भागने की कोशिश की लेकिन उसका दर्वाजा अंदर से बंध हो चुका था रहस्यमय अंत सुभा होने पर रगु की कार एक पेड से टकराई हुई मिली वह बेहोश था लेकिन जिन्दा था जब पुलिस ने पूछ ताच की तो उसने पूरी घटना बताई लोगों ने कहा कि उस जंगल में कई साल पहले एक महिला की मौत हो गई थी और वह अकसर उसी जगह दिखाई देती है उस दिन के बाद रगु ने रात में ड्राइविन करना छोड़ दिया वह घटना आज भी उसके सपनों में आती है और उसे जगजोर कर रख देती है यह कहानी हमें सिखाती है कि कभी कभी अंधेरी रातों और सुनसान रास्तों पर छिपे रहस्यों को नजरंदाच करना ही बहतर होता है